सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सब? लाइक रोज की डेली वही बेसिक बेसिक रूटीन वाली सब्जियाँ खा खा के कभी कभी हम सोचते हैं कि कुछ वेरिएशन हो जाए, तो उसी वेरिएशन के लिए आज मैं आपके लिए मशरूम और शिमला मिर्च की एकदम डिफरेंट स्टाइल से बनी हुई सब्जी लाई हूँ। इसे जब भी आप बनाएंगे ये आपको बहुत पसंद आएगी। और दूसरी बात, इसे बनाने के लिए मैंने बहुत ज़्यादा चीज़ों का यूज़ नहीं किया है। तो देर न करते हुए चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं।
तो इस सब्जी को बनाने के लिए सबसे पहले हमने मशरूम्स ले लिए हैं। इन्हें मैंने बहुत अच्छी तरह से वॉश कर लिया है और हर मशरूम के पीस को इस तरह से हम कट कर लेंगे। आप देख पा रहे हैं इस तरह से हम सभी को कट कर लेंगे। और दूसरी चीज़ हमने ले ली है शिमला मिर्च। एक बड़ी शिमला मिर्च को मैंने बिल्कुल इस तरह से पतले पतले, बिल्कुल पतले पतले लंबे टुकड़ों में कट कर लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पर सीधा एक मिक्सचर जार का यूज़ किया है। उसमें दो बड़े टमाटर, लहसुन की सात से आठ कलियाँ, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्च ले लेनी है हमें। हम इनकी बाद में प्योरे बनाएंगे। हमने यहाँ पर काजू ले लिए हैं। सूखे मसालों में लेंगे लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर, नमक स्वाद के अनुसार, धनिया पाउडर और यहाँ पे मैगी का जो मसाला है, मैजिक का सैशे आता है, वो हम आधा इस मिक्सचर में यूज़ करने वाले हैं। और दो मीडियम साइज़ के प्याज को हमने इस तरह से बिल्कुल बारीक टुकड़ों में काट लिया है। अब सबसे पहले हमने यहाँ पर बटर, मशरूम और शिमला मिर्च ले ली है, क्योंकि हम इन्हें सौते करेंगे, हल्का सा फ्राई करेंगे क्रिस्पी। दूसरा जो हमने टमाटर, लहसुन और हरी मिर्च ले ली थी, इनकी हमने मिक्सर जार में प्योरे बना ली है। तीसरी चीज़ जो हमने काजू ले लिए थे और यहाँ पे थोड़ा सा दूध ले लिया है मैंने, इनको मिक्सचर जार में बिल्कुल फाइन सा मैं पीस कर इसकी भी काजू की एक पेस्ट बना लूँगी। अब हमारी सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से तैयार हो चुकी हैं। तो बस हमने एक कढ़ाई में डाल दिया थोड़ा सा बटर। अगर बटर अवेलेबल है तो डालिए, नहीं तो आप रिफाइंड ऑयल का यूज़ कर सकते हैं। अब हमने इसमें मशरूम और शिमला मिर्च को बिल्कुल फास्ट फ्लेम पर चार से पाँच मिनट तक पकाना है। गैस का फ्लेम आप हाई रखिएगा और लगातार मिल, मिलाते हुए हम इसे पकाएंगे। हमें इसे, इसका जो ऊपर का लेयर है बस उसका हमें क्रिस्पी ब्राउन करना है, जो कि हो चुकी है। सो अब हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। आप इसे स्लो फ्लेम पर मत पकाइएगा, फास्ट फ्लेम पर ही हम इसे बनाएंगे। क्रिस्पी होने तक भुनेंगे। अब हम इसे बाहर निकालेंगे। सो ये हमारे हो चुके रेडी। इससे ग्रेवी में इनका टेस्ट बहुत अच्छा आता है इस तरह से भुने जाने से बटर में। सो आप इसे ज़रूर कीजिएगा। उसके बाद हमने यहाँ पर एक कढ़ाई में डाल दिया थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल।
जैसे ही हमारा तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, हमने जो दो मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए थे, हमने यहाँ पर वो ऐड कर लिए। हमें प्याज को तब तक पकाना है जब तक प्याज का जो कलर है वो लाइट गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। आप देख पा रहे हैं बहुत ज़्यादा डार्क नहीं, लाइट गोल्डन ब्राउन जो कि हो चुका है अब मेरा। अब हम इसमें टोमेटो की प्योरे जो हमने बना ली थी वो ऐड करेंगे। मिक्सर जार में अभी भी थोड़ा सा मिक्सचर लगा हुआ है तो उसमें मैं थोड़ा सा पानी डाल देती हूँ और वही पानी हम इसमें ऐड कर लेंगे। एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और सारा मिक्सचर भी मिक्सर जार को छोड़ देगा। अब हम इसे अच्छी तरह से पकाएंगे। गैस का फ्लेम आप हाई कर सकते हैं। टमाटर की ग्रेवी को थोड़ा सा एक से दो उबाल आने चाहिए, हमें इसे इससे पकाना है। और उसके बाद हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, नमक स्वाद के हिसाब से, हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर डाला है मैंने, और आधा सैशे जो मैंने आपको बताया था मैगी मसाला वाला, वो हमने इसमें डाल दिया। इन सारी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे और ग्रेवी में एक उबाल आने देंगे। ग्रेवी में एक उबाल आना काफ़ी ज़रूरी है। जब आप देखेंगे ग्रेवी में हमारा उबाल आ गया है तो यहाँ पे मैंने थोड़ा सा हरा धनिया डाला है टेस्ट के हिसाब से, क्योंकि हरा धनिया से इसका टेस्ट अच्छा आता है। उसके बाद बस हम इसमें जो हमने स्टार्टिंग में मशरूम और शिमला मिर्च डाले थे वो ऐड करेंगे, पर उससे पहले हम इस ग्रेवी को थोड़ा सा चख लेंगे कि अगर हमें नमक मसाला कम लगेगा तो हम इसमें ऐड कर देंगे। पर यहाँ पे मुझे सब कुछ बराबर लगा, इसलिए मैंने डायरेक्टली मशरूम और शिमला मिर्च को इसमें ऐड कर लिया है। अब बस हम इसमें कवर करके सात से आठ मिनट तक पकने देंगे इसे। अब जब सात से आठ मिनट हो जाएं, आप ढक्कन हटाकर देखिए, हमारी जो ग्रेवी है वो काफ़ी डार्क हो चुकी है और जो हमारे मशरूम और शिमला मिर्च हैं वो भी पक चुके हैं। तो उसके बाद जो हमने दूध और काजू की पेस्ट बनाई थी वो हम इसमें डाल देंगे और इसे बिल्कुल अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। उसके बाद फिर से हमें इसे कवर करके सात से आठ मिनट छोड़ देना है ताकि काजू की पेस्ट भी अच्छी तरह से इसमें मिल जाए। दो से तीन उबाल आ जाने चाहिए इसमें। काजू की पेस्ट वैसे ऑप्शनल है, आप यहाँ पर चाहें तो मलाई, मतलब जो घर में हम दूध के कलेक्ट करते हैं क्रीम, वो भी लास्ट में ऐड कर सकते हैं। पर अगर काजू की पेस्ट है तो वो डालिए, उससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अब थोड़ी देर के बाद हम इसका ढक्कन हटाएंगे। ग्रेवी में उबाल आ चुका है। हमारी सब्जी सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे और ये रेडी हो चुकी है।
तो देखा आप सभी ने हमने कितनी बेसिक ग्रेवी और कितने डिफरेंट स्टाइल से हमें इसे बनाकर तैयार किया है। जब हम होटल्स में जाते हैं तो इसी टाइप की ग्रेवी हमें मिलती है। और दूसरी बात, हम घर में बना रहे हैं तो बिल्कुल फ्रेशली और बहुत सारी चीज़ों का साफ़ सफाई का ध्यान देकर बनाते हैं। तो आप इसे एक बार डिफरेंट वे के लिए ज़रूर ट्राई कीजिएगा, ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले और कमेंट करके भी बता देना ताकि मुझे भी पता लगे कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। तो अब हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। बाय।